कि अधर गो है अधर गंतिन और जिसत्रह के भारत की संसक्ति को नेकिवल देश में अपीतुप पूरे विश्व के पटल पर जिस तरह से उभा रहा है याद करिये प्रदान मेंतिजी के वह बात कि पहले स्वदेश दर्शन फिर विदेश दर्शन पहले भारत में गूमें, हम सब भारत को परियाटक इस थलों पर जाएं और उसके बाद में आज किस तरह से परिद्रेश्य बतला है। निश्चे थी आज भारत का जो डुमेस्टिक ट्रेवलर है उसने जो है हमारी विदेशी सेलानियों पर निर्भरता को कहीं इस तरफ पर जो है वो कम किया है हमारे साथ बाचीत करने के लिए हैं गजेंदर सिंख शेखावत जी पिछली बार जलशक्ती मंत्राला था इस बार कल्चर और टूरिजम दिया गया है बहुत बड़ा मंत्राला है पूरे देश भर की जिम्मेदारी आप पर है कैसा लगड़ा क्या कहें कल्चर और टूरिजम दोनों ही ऐसे बीशे हैं जो भारत की छवी को पूरे विश्व भर में और अधिकों भारने के लिए काम कर सकते हैं मानि प्रदानमंत्र जी के नेतरतों में जिस तरह से जिस भव्य तरीके से जी ट्वेंटी का आयोजन भारत में हुआ भारत की जिस तरह से पूरी दुनिया में बढ़ रहा है और पिछले दस साल में एक सिग्निफिकेंट जम्प जिस तरह से भारत ने इस दिशा में मन्नी मोदी जी के नित्रतु में लिया है निश्चिती है जो भारत की सौफ पार है जो ताकत है यह इस समय में अत्यन्त प्रासंगिक है मैं प्रधानमांति जी का अभिनंदन करना चाहता हूँ कि उन्होंने मुझे इतने महत्वपूर्ण विशे और जो विशे उनके लिए सबसे महत्वपूर्ण भी और उनके दिल के सबसे करीब भी है उस विशे पर काम करने का सौभा के पूर्ण अफसर दिया है जो पूर के इतनी महत्वपूर्ण जिम्मेदारी प्रधानमंति जी ने दिया है एक अंदम सवाल जाना चाहता हूँ जहां भी प्रधानमंति जाते हैं वहां पर भीड़ लग जाती है वहां का टूरिजम एकदम से बढ़ जाता है हमने लक्षदीब देखा हमने युद्या देखा हमने देश दर्शन फिर विदेश दर्शन पहले भारत में गूमें हम सब भारत को एक अपरियटर के स्थलों पर जाएं और उसके बाद में आज किस तरह से परिद्रश्य बदला है निश्चिती आज भारत का जो डुमेस्टिक ट्रेवलर है उसने जो है हमारी विदेशी सेलानि पर निर्भरता को कहीं स्थर पर जो है वो कम किया है लेकिन अभी भी इस दिशा में बहुत कुछ करने का जो है शेश है और निश्चिती आने बाले समय में देश का इस जो है डोमेन में पूरी दुनिया में वो प्रभुत भड़े इसको लेकर अम प्रधान मतिजी के विज इसना नुबारत दिली